हेलो फ्रेंड्स, क्या आप इत्यास के सबसे अमीर आदमी के बारे में जानते हैं? कहते हैं कि उसके पास इतनी संपत्ति थी जिसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल था इस शक्स का नाम है मंसा मुसा प्रथम जो टिम्बकटू का राजा था आज के समय में टिम्बकटू अफरीका देश माली का एक शेहर है मुसा ने माली की सलतनत पर उस समय हकूमत किया था जब वहां सोने के भंडार हुआ करते थे कहते हैं कि उसके राज में एक साल में लगबग एक अजार किलो सोने का उत्पादन होता था दरसल मंसा मुसा का असली नाम मुसा कीटा प्रथम था लेकिन राजा बनने के बाद वो मंसा कहलाए मंसा का मतलब भाजशा होता है BBC के मुताबिक मुसा की सलतनत इतनी बड़ी थी कि उसके अंतिम छोर के बारे में अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता है आज के मुरिटोनिया, सेलेगन, गाम्बिया, गिनिया, बुर्किनाफासो, माली, नाइजर, चाड और नाइजीरिया तब मुसा की सल्तनत का हिस्सा हुआ गरते थे 1312 हिस्वी में मलसा मुसा माली समराज्या का शासक बना था करीब 25 साल के अपने शासनकाल में उसने कई मस्जिदों का निर्मान करवाया था जिसमें से कई तो आज भी मुझूद है तिम्बकटू का जिंगारेवेर मस्जिद मंसा मुसा के दोर में बनी उनी मस्जिदों में से एक है मंसा मुसा से जूड़ी एक कहानी दुनिया भर में मशूर है कहते हैं कि 1924 इस्वी में मंसा मुसा मक्का के यात्रा पर निकला था इस दोरान उसके काफिले में करीब 60,000 लोग शामिल थे जिसमें से 12,000 तो केवल उसके नीजी अनिवाई थे इसके अलावा मंसा मुसा जिस घोड़े पर सवार थे उसके आगे 500 लोगों का एक दस्ता था और सबके आत में सोने की एक एक छड़ी भी थी कहते हैं कि मंसा मुसा के काफिले में 80 यूटों का एक जथा भी था और हार उट पर 136 किलो सोना लदा था कहा जाता है कि मंसा मुसा इतने उधार थे कि जब वो मिसर की राजदानी काहिरा से गुजर रहे थे तो उन्होंने गरीबों को इतना दान दे दिया कि उस इलाके में बड़े पैमाने पर मेंगाई बढ़ गई थी मंसा मुसा के दोर में यूरोप के पास कुछ खास कनीजग पदार्तिया सोने के भंडार नहीं थे कहते हैं कि मंसा मुसा द्वारा जब करीबों में सोना बाटने की बाद यूरोप तक पहुची तो वो सिरफ ये देखने के लिए माली समरज्य आने लगे कि मंसा मुसा के दोलत के बारे में जो बात हमने सुनी है वो कितनी सच है आखेर कारू ने अपनी आखों से यह देखकर विश्वास हो गया कि मंसा मुसा के पाद बेशुमार दोलत है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें यह है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद